हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, अपना कार्य कर रहे होंगे। चलिए आज हम करेंगे DOE द्वारा दी गई वर्कशीट दिनांक 20 दिसंबर 2021, क्रमांक संख्या एक सौ सैंतीस। आज की कार्यपत्रिका हिंदी कार्यपत्रिका है जो कक्षा दो के लिए है। यहाँ पर ए बी सी आपका जो भी सेक्शन हो लिख लीजिएगा। ये पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ली गई है। यहाँ पे विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे शिक्षक और शिक्षिका का नाम। तो आज की वर्कशीट हमारी पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका है, जो भी हमने किया है उसे दोहराएंगे यानी रिवीजन करेंगे। चलिए देखिए क्या दिया है। बच्चों, हम जानते हैं कि आप कार्यपत्रिका का अभ्यास बहुत मन लगा कर करते हैं, तो आइए कुछ नया सीखने से पहले बीते दो हफ्तों की कार्यपत्रिकाओं को एक बार दोहरा लेते हैं। बच्चों, हमें पता है कि आप कार्यपत्रिका अभ्यास बहुत मन लगा कर करते हैं, तो कुछ नया सीखने से पहले हम पुराने दो हफ्ते की वर्कशीट देख लेते हैं क्या दिया गया है। भाग संख्या एक, नीचे दिए गए शब्दों को बोलकर पढ़िए और सही तुकारांत शब्द पर टिक सही का निशान लगाइए। यहाँ पे देखिए ये कौन-कौन से हैं, लाल काला, गीले सीले, अंदर बाहर, कपड़े बर्तन। तो गीले सीले ये तुकारांत शब्द है, जो एक जैसे बोलने में उच्चारण होते हैं वो तुकारांत शब्द होते हैं। चलिए देखते हैं भाग संख्या दो, नीचे दिए गए शब्दों को बोलकर पढ़िए और उनमें इनमें एक शब्द अलग है, उस शब्द को पहचान कर खाली जगह में लिखिए। यहाँ पे देखिए इस शब्द को बोलना है, यह है कोयल, गाय, चिड़िया, बुलबुल। तो देखिए ये सब क्या है, कोयल, ये कोयल, चिड़िया और बुलबुल, ये सब क्या है, पक्षी है। और ये गाय, ये हमारा पशु है, तो यहाँ पे हम गाय लिख देंगे। गाय अलग है, गाय उड़ नहीं सकती। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या दिया है। भाग संख्या तीन, कविता की पंक्तियों को दिए गए विकल्पों में उचित विकल्प चुनकर पूरा कीजिए। यहाँ पे देखिए कविता की कुछ पंक्ति दी गई हैं, उचित विकल्प चुनकर पूरा करना है। भाग संख्या एक देखते हैं, एक क्या दिया है। कविता में आसमान से डैश को बुलाया गया। कविता में आसमान से डैश को बुलाया गया, किसे बुलाया गया? ये देखिए यहाँ चांद, तारे, सूरज या इंद्रधनुष। तो कविता में सूरज को बुलाया गया। कविता में आसमान से सूरज को, यहाँ पे बच्चों सूरज लिख दीजिएगा, सूरज, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो क्या दिया है, जमकर बैठा यहाँ डैश आर पार ना दिखता है। तो आर पार ना दिखता है, कौन जमकर बैठा है? बारिश, कुहासा, कटोरी या सूरज। तो यहाँ पे कुहासा, यहाँ पे कुहासा लिख दीजिए बच्चों।
जमकर बैठा यहाँ कुहासा आर पार ना दिखता है। कुहासा मीन्स कोहरा। कोहरा होता है तो हमें दिखाई नहीं देता ना बच्चों। अब ये देखिए तीसरा, हम डैश के मौसम में गर्म कपड़े पहनते हैं तथा आग तापते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम कौन से मौसम में गर्म कपड़े पहनते हैं बच्चों? हम सर्दी के मौसम में गर्म कपड़े पे कपड़े पहनते हैं और आग के, देखिए बच्चा आग के सामने ताप रहा है। तो ये कौन सा मौसम है? ये सर्दी का मौसम है। तो यहाँ पे सर्दी लिख दीजिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्या दिया है? शिक्षक और शिक्षिका के लिए अनुदेश है कि बच्चों के साथ कार्यपत्रिका के बारे में आवश्यकता अनुसार बातें कर सकते हैं। अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को बताएं कि कूड़ा हमेशा कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। अपने आसपास साफ सफाई रखने से बीमारियां हमसे दूर रहती है। आज का कोविड का मैसेज है कि अपने हाथों को नियमित रूप से साबुन और पानी से धोएं। साबुन और पानी से धोएंगे तो कोरोना भागेगा और हम जीतेंगे। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वर्कशीट आपको पसंद आई होगी बच्चों। पसंद आई है तो लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी हर वीडियो की। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, सेफ रहें। Bye bye.